जॉब चेंज कब करें? ऐसी मज़ेदार वीडियो हिंदी में सुनना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। इन हालात में जॉब चेंज करना घाटे का सौदा। अभी तक आपने पढ़ा होगा या जानने की कोशिश की होगी कि आप जॉब कब करें चेंज। हम यहाँ बता रहे हैं कि जॉब कब न बदलें। अगर नीचे लिखी शर्तें आप पर लागू होती हैं तो जॉब बदलने का विचार मन से जरूर त्याग देना चाहिए। विनीत की जॉब अच्छी चल रही है। उसे एक बड़ी आईटी कंपनी में जॉब करते हुए दो साल हो चुके हैं। अब वह जॉब बदलने की सोच रहा है। वजह के बारे में वह इतना ही कहता है, अरे भाई दो साल से अधिक एक कंपनी में जॉब कैसे रह सकते हैं? जॉब बदलने पर ग्रोथ भी मिलती है। पर ऐसे में सवाल उठता है कि क्या विनीत कंपनी को केवल इसलिए टाटा कह देना चाहिए क्योंकि वहाँ जॉब करते हुए उसे लगता है कि आपने कुछ अधिक वक्त बिता लिया है। अगर कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बेहतर है, रिसेशन जैसे चैलेंजिंग वक्त में भी अगर आपके हाथ में पिंक स्लिप नहीं आया या आपको जॉब से नहीं हटाया गया तो इसका सीधा सा मतलब है कंपनी अच्छी है, उसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है, वह अपने एम्प्लॉय के बारे में भी सोचती है। माहौल, ऑफिस में जॉब का माहौल अच्छा है। वर्क फ्रेंडली एनवायरनमेंट होना किसी भी एम्प्लॉय के सबसे अधिक जरूरी है। अगर आपके ऑफिस में ऐसा है तो आपको जॉब चेंज करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि यह संभव है कि आप किसी नए जगह पर जाएं और वहां का माहौल आपके स्वभाव से बिल्कुल ही विपरीत हो। ऐसे में जाते ही आपको फिर से जॉब चेंज करने का मन करेगा। एम्प्लॉय फ्रेंडली कंपनी अगर एम्प्लॉय के बारे में सोचती है, उसके working hour, pick and drops, leave आदि के बारे में सही ढंग से सोचती है तो यह भी आपके जॉब चेंज नहीं करने का एक बड़ा कारण हो सकता है, खासकर जिनकी शादी हो चुकी हो और बच्चे भी हों। ऐसे में अगर वाइफ भी वर्किंग है तो अपनी लाइफ को डिस्टर्ब करना सही नहीं होगा। पसंद का काम, मान लें आप मीडिया में काम कर रहे हो, आपको डेस्क का काम पसंद है, आपको जो नई जॉब मिल रही है वह फील्ड वर्क है। भले ही दूसरी कंपनी सैलरी अधिक दे रही हो, लेकिन आपको यह बात जरूर ध्यान रखना चाहिए कि आप किसी भी क्षेत्र में बेस्ट कर सकते हैं। अप्रेजल, अगर पिछले सालों में आपका अप्रेजल बेहतरीन रहा है, अगर एवरेज भी रहा है तो यह जरूर देख लें कि आपके साथ काम करने वाले दूसरे एम्प्लॉय की सैलरी कितनी बड़ी है। अगर दूसरे की स्थिति भी आप जैसी ही है तो केवल अप्रेजल की वजह से आपको जॉब चेंज नहीं करनी चाहिए, लेकिन कंपनी में अन्य बातें जरूर अच्छी हों। बॉस, आपका बॉस अगर आपके बारे में सोचता है, सही सलाह देता है, ऑफिस पॉलिटिक्स से दूर रहता है, अच्छे काम को क्रेडिट देता है, तो ऐसे बॉस को छोड़ना एक सही निर्णय नहीं होगा। लेकिन साथ में यह जरूरी है कि अन्य चीज़ें भी बेहतर हों, ऑप्शन बेहतर न हो। आप केवल इसलिए जॉब नहीं छोड़ सकते कि भाई हमें तो दो या तीन साल हो गए हैं, इसलिए जॉब चेंज कर लें। कभी भी थोड़ी सैलरी हाइक के लिए कंपनी के स्तर पर समझौता नहीं करें, क्योंकि अच्छी कंपनी में जॉब करना करियर के लिहाज से हमेशा ही बेहतर होता है।
ऐसे करें पहली जॉब की तैयारी। आपने फैशन में डिग्री हासिल की है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको अपना करियर उसी क्षेत्र में बनाना है। एक्सपर्ट मानते हैं कि आज के दौर में आप उस फील्ड में भी बेहतर कर सकते हैं जो आपको पसंद है। जीवन में हर अवसर को सबक के रूप में लें और उसे भुनाने की कोशिश करें। याद रखें, ये अवसर आपको बहुत कुछ सिखा कर जाते हैं, इसलिए लाइफ में प्रयोग करना सीखें। नेटवर्किंग सही करें। जो पहली जॉब की तलाश में है, उन्हें बेहतर नेटवर्किंग की दरकार होती है, इसलिए जरूरी है कि बात करने के क्रम में शर्माएं नहीं। एक्सपर्ट मानते हैं कि मौका मिलने पर चौका मारने की जरूरत होती है। आपको अपनी बातों को अच्छी तरह से रखने का हुनर आना चाहिए। इसके साथ साथ सोशल नेटवर्किंग का जमाना है। लाइफ में पहली नौकरी महत्वपूर्ण होती है। इस जॉब के साथ करियर की गाड़ी स्टार्ट होती है और यह क्रम लगातार चलता रहा है। जॉब एक्सपर्ट भी पहली जॉब को लाइफ का टर्निंग पॉइंट मानते हैं। उनका कहना है कि यहाँ पर करियर को शानदार स्टार्ट मिलने की सूरत में आप तेजी से आगे की ओर बढ़ पाते हैं। इसलिए जरूरी है कि सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ आप सही दिशा में आगे बढ़ें। जॉब से संबंधित जो फैसला लेना है उसे सोच समझ कर लें। यहाँ पर एक गलती से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है और इसलिए खुद को एक्टिव रखें। आप जितना बेहतर नेटवर्किंग रखेंगे, फायदा उतना ही ज़्यादा होगा। खुले मन से करें तैयारी। बात जब पहली जॉब की हो रही हो तो इसकी तैयारी के क्रम में आपको लचीला रुख अपनाना होता है। इसके अलावा जरूरी यह भी है कि आप अपने विचार खुले रखें। पहली जॉब में यह जरूरी नहीं है कि परिस्थितियां आपके अनुकूल ही हों। आपका ध्यान इस ओर भी होना चाहिए कि इस जॉब को हासिल करने से करियर को कैसा स्टार्ट दे सकते हैं। Flat glass business and research में human resource head P Padma Kumar कहते हैं कि अपने उद्देश्य को हासिल करने के लिए हमें अपने विचारों और ज्ञान का गठबंधन करने की आवश्यकता होती है। इसके जरिए हम सफलता हासिल कर पाते हैं और नई ऊंचाइयों को छूने में भी समर्थ हो जाते हैं। इसलिए तैयारी के क्रम में आपको पता होना चाहिए कि आप किस जॉब के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं, उसके क्या मायने हैं और यहाँ पर मिलने वाली सफलता का असर आपके ऊपर क्या पड़ेगा। धैर्य रखना। धैर्य रखना भी एक आर्ट है और इसे सीखने की जरूरत होती है। याद रखें कि हर ऑफिस के अपने कल्चर एथिक्स होते हैं, जिन्हें समय के साथ साथ सीखा जा सकता है। पहली जॉब से पहले धैर्य रखना और शांति बनाकर रखना, इन दोनों गुणों को अच्छे से सीख लें। यह मानसिकता सीखने की प्रक्रिया को आसान बना देती है। एक्सपर्ट कहते हैं कि वर्क प्लेस पर अक्सर त्वरित फैसले लेने होते हैं। ऐसे में जरूरी है कि आप शांत मन से फैसला लें। इससे आप परिस्थितियों के बारे में अच्छे से विचार कर पाएंगे। मनोविश्लेषक इस बात को मानते हैं कि आवेग में आकर लिया हुआ फैसला नुकसान पहुंचाने वाला होता है। जब आप शांत मन से अपने दिमाग का उपयोग करते हैं तो शांतिपूर्ण तरीके से अपनी ऊर्जा का सही दिशा में सदुपयोग कर पाते हैं।
ऑफिस में न करें ये गलतियां, होगा बहुत नुकसान। जॉब प्लेस पर आपकी इमेज पर आपकी आदतों को बहुत असर पड़ता है। आपकी आदतों के हिसाब से लोगों का परसेप्शन तय होता है। ऐसे में सही इमेज बनाने के लिए खराब आदतों को छोड़ना जरूरी है। यहाँ आपको कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे आप नहीं छोड़ते हैं तो जॉब प्लेस पर हर कोई आपसे नफरत करेगा। लेट लतीफ़ न बने। समय का पाबंद होना बहुत ज़रूरी है। हर काम को समय पर करें और आपसे जो अपेक्षा है उसे करने के लिए तैयार रहें। अगर आप काम में देरी करेंगे तो इससे आपकी छवि गलत बनेगी और हर कोई नफरत करेगा। मीटिंग के बीच कहीं और खो जाना। मीटिंग का मतलब मीटिंग होता है, यानी मीटिंग के दौरान वहां हो रही गतिविधियों पर ध्यान दें। मोबाइल या लैपटॉप खोलकर कुछ और न करने लग जाएं या किसी और सोच में न डूब जाएं। इससे आसपास बैठे लोगों और बॉस की नज़र में आपकी बेपरवाह वाली छवि बन जाएगी। किसी काम को लेकर सवाल पर सवाल खड़ा करना। अगर आपको कोई असाइनमेंट सौंपा जाता है और आप उसको लेकर तरह तरह के सवाल उठाते हैं तो यह समझा जाएगा कि आप काम करना नहीं चाहते हैं। उचित सवाल उठाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अतार्किक सवाल आपके लिए परेशानी पैदा कर सकते हैं। हर समय नेगेटिव न रहें। वैसे तो हर किसी को बॉस, सहकर्मी या किसी काम को लेकर शिकायत रहती है, लेकिन अगर आप मुखर होकर इसके खिलाफ बोलते हैं तो यह आपके खिलाफ जाता है। हमेशा बॉस की या सहकर्मियों के खिलाफ कुछ भी नेगेटिव बोलने से परहेज करें। ऑफिस मीटिंग में लेट पहुंचने की आदत छोड़ें। मीटिंग में अगर आप हमेशा देर से पहुंचते हैं तो इसका मतलब है कि न तो आप अपने सहकर्मियों का सम्मान करते हैं और न ही मीटिंग के आयोजकों का। इस आदत को त्यागना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। बीमार होने का बहाना न बनाएं। अगर आप हर हफ्ते बीमार होने का बहाना बनाकर छुट्टी ले लेते हैं तो इससे आपकी बॉस के नज़र में गलत छवि बनेगी और प्रमोशन में इसका नुकसान उठाना पड़ेगा। डेस्क पर मेकअप न करें। अपनी डेस्क पर बैठे बैठे मेकअप करने से बचें। अगर आपको संवरना ही जरूरी है तो बाथरूम चली जाएं और वहां जाकर मेकअप कर लें। कब करें तलाश नई नौकरी की? अप्रेजल का समय आने के साथ ही मन में इस बात को उथल पुथल होने लगती है कि क्या मुझे अपनी नौकरी अपनी पुरानी कंपनी में ही कंटिन्यू करनी है या फिर कोई दूसरी नौकरी की तलाश करनी है। अगर आपके मन में भी इस तरह के सवाल उठते हैं तो यह बेहद ज़रूरी है कि आप खुद से कुछ सवाल पूछें और उन सवालों के जवाब तलाशने के बाद ही यह निर्धारित करें कि आपको अपनी पुरानी जॉब कंटिन्यू रखनी है या फिर नई नौकरी की तलाश करनी है। इस संबंध में करियर काउंसलर डॉ तृप्ति सखूजा का कहना है कि नौकरी कब बदलनी है, इस संबंध में चार बातों का विश्लेषण करें। पहली, क्या आपकी वर्तमान नौकरी आपकी पर्सनैलिटी के सूट कर रही है? दूसरी, क्या आप अपने काम को एंजॉय कर रही हैं? तीसरी, क्या आपको अपनी नौकरी से उतनी सैलरी मिल रही है जितने कि आप योग्य हैं? चौथी सबसे महत्वपूर्ण बात आपकी शारीरिक क्षमता और हेल्थ है।
करियर में तरक्की की इच्छा सभी की होती है। जब आपको ऐसा महसूस होने लगे आप जिस जगह काम कर रहे हैं, वहाँ आपकी कोई ग्रोथ नहीं हो रही है, आप अपनी काम में इंटरेस्ट नहीं ले पा रही हैं और आपको अपने से कम योग्य व्यक्ति से कम सैलरी और महत्व मिल रहा है, तो बेवजह फ्रस्ट्रेट होने की बजाय नई नौकरी की तलाश शुरू कर देनी चाहिए। अपनी नौकरी को एंजॉय कर रहे हैं। क्या आप अपनी प्रेजेंट जॉब को एंजॉय कर रही हैं? अगर इसका जवाब हाँ है, तभी आप अपनी जॉब को कंटिन्यू रखें, क्योंकि जब आपको अपने काम को करने में मज़ा ना आ रहा हो तो आप अपना बेस्ट नहीं दे पाएँगी, जिसकी वजह से आप अपना काम परफेक्ट तरीके से नहीं कर पाएँगी। कहने का तात्पर्य यह है कि बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी जॉब को एंजॉय करें। अगर आप अपने ऑफिस के प्रेशर से परेशान हैं, बॉस का रवैया आपके प्रति ठीक नहीं है, ऑफिस का माहौल अच्छा नहीं है और वहां जाने के लिए आपको खुद की ज़बरदस्ती तैयार करना पड़ता हो तो आपको नई नौकरी की ज़रूरत है। वहां रहकर खुद की क्रिएटिविटी को ख़त्म करने और फ्रस्ट्रेट होने से अच्छा यही है कि आप नए विकल्पों की तलाश शुरू कर दें। मेहनत का उचित दाम। जल्दी जल्दी नौकरी बदलना अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर आपको अपनी नौकरी में संतुष्टि और अच्छी सैलरी नहीं मिल रही हो तो उसे जारी रखना ठीक नहीं। आप इस बात का आकलन करें कि क्या आपको अपनी नौकरी में उतनी सैलरी मिल रही है जितने कि आप हकदार हैं। इसके लिए जल्दीबाजी न करें, अपनी सहेलियों से बात करें जो दूसरी कंपनी में आपके पद पर कार्यरत है, उनसे पता करें कि उन्हें कितनी सैलरी मिल रही है। जैसे ही आपको यह लगे कि आपको क्वालिफिकेशन और योग्यता के मुताबिक सैलरी नहीं मिल रही है, तो फिर ले नई नौकरी की तलाश शुरू करें। वर्तमान नौकरी से कुछ सीख रहे हैं। पढ़ाई और हर दिन कुछ नया सीखना ऐसी प्रक्रिया है जो कभी खत्म नहीं होती। बहुत सालों तक एक ही जगह काम करते करते आप बहुत कुछ सीखते भी हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि एक ही जगह काम करते करते आपकी योग्यता कुंठित होने लगती है। आप भी खुद से यह सवाल पूछें कि क्या आपको अपनी कंपनी में लंबे समय तक रहते हुए अभी भी कुछ नया सीखने को मिल रहा है, आपको ऑफिस के नए नए प्रोजेक्ट्स की जिम्मेदारी दी जाती है या फिर इसके लिए किसी एम्प्लाई की नियुक्ति होती है। अगर इस सवाल का जवाब नकारात्मक है तो बेहतर यही होगा कि आप अपनी पुरानी कंपनी को गुड बाय कह खुद के लिए नए ऑप्शन की तलाश करें। करियर एडवांसमेंट्स। आमतौर पर हम में से बहुत सारे लोग पाँच साल से आगे तक की योजना बनाकर रखते हैं कि हमें फलां काम करना है। अगले पाँच सालों में आप खुद को जिस मुकाम पर देखना चाहते हैं, वर्तमान जगह काम करते हुए इस बात का आकलन करें कि क्या यह वह जगह है जहां रहते हुए आप अपनी योजनाओं के पूरा कर सकती हैं। अगर हाँ तो अपनी जॉब वहां पर कंटिन्यू रखें, लेकिन अगर आपको वहां रहते हुए इस बात की चिंता सता रही हो कि पता नहीं कब आपको यह जॉब छोड़नी पड़े, ऐसे हालात में आप अपने लिए बेहतर जॉब की तलाश शुरू कर दें। बॉस और कलीग्स के बीच लोकप्रियता। नई नौकरी की तलाश इस बात पर भी निर्भर करती है कि आप जिस संस्थान में काम कर रही हैं वहां पर आपके बॉस और कलीग्स के साथ संबंध कैसे हैं। क्या आपका बॉस और आपके कलीग्स आपको पसंद करते हैं? अगर हाँ तो आप बिल्कुल सही जगह पर काम कर रही हैं। यहाँ पर काम करते हुए आपको वर्क प्रेशर तो झेलना पड़ सकता है, लेकिन बाकी किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
बॉस के साथ अच्छे संबंधों से आपको समय समय पर अच्छा इंक्रीमेंट और प्रमोशन मिलता रहेगा। लेकिन अगर ऑफिस में आपके बॉस और कलीग्स के साथ आपके संबंध बेहतर नहीं हैं, तो फिर आपको नई जॉब की तलाश शुरू कर देनी चाहिए। इन बातों का रखें ध्यान। आपके संस्थान के विकास में आपकी कितनी महत्वपूर्ण भूमिका है? कहने का तात्पर्य यह है कि क्या आपको ऑफिस के महत्वपूर्ण कामों की जिम्मेदारी दी जाती है, आपके हाथ में कई इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है या नहीं। अगर आपके हाथ से धीरे धीरे कामों को लेना शुरू कर दिया जाए तो इसका मतलब है कि आपका संस्थान में ज़्यादा दिनों तक टिक पाना मुश्किल है। ऐसे में अपने लिए नए विकल्प तलाशना शुरू कर दें। आप अपने काम से पूरी तरह संतुष्ट हैं। आपको अपनी कंपनी में काम करने में मज़ा आ रहा है। आप हर काम को सबसे अच्छी तरह से और नए तरीके से करते हैं तो कंपनी में आपका भविष्य सुरक्षित है। लेकिन स्थिति इसके उलट है तो उस संस्थान को अलविदा कहने का मन बना लें। आपके घर की दूरी आपके संस्थान से बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपका बहुत सारा समय वेस्ट होता है। तो बेहतर यही होगा कि अपने लिए अपने घर के आसपास नौकरी की तलाश करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग की वजह से आप थक जाते हैं, जिसका असर आपकी हेल्थ और परफॉर्मेंस पर पड़ता है। पुरानी नौकरी को कहें गुड बाय। तारांकन जब इंक्रीमेंट और प्रमोशन की संभावना ना हो। तारांकन बॉस आपके सही काम की भी आलोचना करे। तारांकन ऑफिस में काम से ज़्यादा पॉलिटिक्स हो। तारांकन कुछ नया सीखने का ना मिल रहा हो। तारांकन आपकी तुलना दूसरों से होने लगे। जब तक नौकरी नहीं मिल रही, तब तक ऐसे कमाएँ पैसा। अगर आप भी नौकरी की तलाश में हैं और आपको अच्छी नौकरी नहीं मिल रही है या फिर नौकरी छूट गई है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जितने दिन फ्री रहते हैं, उतने दिन आप कुछ शॉर्ट टर्म काम करके पैसा कमा सकते हैं। अगर आप भी नौकरी की तलाश में हैं और आपको अच्छी नौकरी नहीं मिल रही है या फिर नौकरी छूट गई है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जितने दिन फ्री रहते हैं, उतने दिन आप कुछ शॉर्ट टर्म काम करके पैसा कमा सकते हैं। आइए जानते हैं आप इस दौरान किस तरह से पैसे कमा सकते हैं। इंटरनेट के लिए मदद। अगर आपके कोई काम नहीं है तो आप इंटरनेट के माध्यम से फ्रीलांस काम ढूंढ सकते हैं। आप अपने फील्ड के अनुसार काम देख सकते हैं या फिर कई छोटे प्रोजेक्ट ले सकते हैं, जो कि घर बैठे आसानी से किए जाते हैं। अपनी गाड़ी से कमाए पैसे। अगर आपके पास गाड़ी है तो आप उसे रेंट पर दे सकते हैं या फिर आप खुद ही इसे किसी को ड्रॉप या पिक करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप कई एप्लीकेशन का मदद कर सकते हैं, जो शेयर कार आदि की सुविधा देती है। साथ ही आप उस कार पर विज्ञापन लगवाकर भी पैसा कमा सकते हैं। ई ट्यूटर अगर आप किसी फील्ड में अच्छी जानकारी रखते हैं तो आप ये जानकारी लोगों को दे सकते हैं और पैसा भी कमा सकते हैं। आप ई ट्यूटर बनकर आसानी से लोगों को पढ़ा सकते हैं और पैसा भी कमा सकते हैं। शेयर मार्केट शेयर मार्केट ऐसा जरिया है जिससे आप हर रोज के अनुसार पैसे कमा सकते हैं। अगर आप इसकी जानकारी रखते हैं तो आपके लिए यह आसान रहेगा और जॉब लगने के बाद भी आप इसे आगे भी कर सकते हैं।
ऑनलाइन राइटिंग लिखना एक कला है। अगर आप भी इस कला में पारंगत हैं तो आप अपनी सर्विस किसी कंपनी को दे सकते हैं। Content writing, blog, online review और आर्टिकल जैसे कई ऑप्शन हैं जिससे बदले आपको अच्छे पैसे कमाने का मौका मिलता है। इस तरह ये भाग समाप्त होता है।